देखिए गाइस, कल आप लोगों का Rajasthan PTI एग्ज़ाम होगा दो शिफ्टों में। तो जो भी बच्चे एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हैं तो एग्ज़ाम देने से पहले आप लोग इस वीडियो को देखकर ज़रूर जाएँ। तो इस वाले वीडियो में Rajasthan PTI में पूछे गए प्रीवियस ईयर के टॉप 50 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ एक दिन शेष बचा हुआ है, तो वीडियो को कंप्लीट बिना स्किप के पूरा जरूर देखेगा आप लोग। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, मेवाड़ की किस राजकुमारी को 1810 में अमीर खान पिंडारी की सलाह पर जहर दे दिया गया? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा कुमारी। सो गाइस वीडियो को शेयर कर दीजिए आप लोग जल्दी से जल्दी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जय जयपुर नगर की स्थापना के समय मुख्य वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था? जयपुर नगर की स्थापना के समय मुख्य वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा विद्याधर भट्टाचार्य, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, वाद्य यंत्र टामक का संबंध डैश क्षेत्र से है, किस क्षेत्र से है? टामक का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन ए मेवात। सभी बच्चे वीडियो को शेयर कर दीजिए जल्दी से जल्दी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, रणथंभौर के शासक हमीर चौहान की किस वर्ष दिल्ली के सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी की सेना के साथ प्रथम बार मुठभेड़ हुई? सो गाइस राइट आंसर हो जाएगा 1290 ईस्वी में। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन है गाइस कि धौलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? धौलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अलवर में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, किस गुर्जर प्रतिहार शासक ने अपनी राजधानी मेड़ता बनाई? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागभट प्रथम। अगला क्वेश्चन, बिजौलिया शिलालेख किस चौहान नरेश के काल का है? ऑप्शन ए सोमेश्वर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किस उत्खनन स्थल से चांदी की मुद्रा पंचमार्क प्राप्त हुई है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बैराट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देख लीजिएगा। क्वेश्चन है गाइस, रूपा जी और कृपा जी किस किसान आंदोलन में गोलाबारी में मारे गए? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बेगू।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, 1303 में चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नया नाम क्या रखा? Option D Khizrabad. Next question आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन है गाइस कि फाटका जंजाल शीर्षक नाटक के लेखक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा शिवचंद भरतिया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बारहवां क्वेश्चन क्या है देख लीजिएगा, ग्यारहवा, ये रहा बारहवा। हाँ, बारहवां क्वेश्चन है कि कटारगढ़ डैश दुर्ग का हिस्सा है। तो कटारगढ़ ये जो है ये किस दुर्ग का हिस्सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा Kumbhalgarh, option C is right. तेरहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, वीटी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जयपुर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है? मेवाड़ प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित महिला कौन है? मेवाड़ प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित महिला कौन है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नारायणी देवी वर्मा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जयपुर जिले के लुणियावास ग्राम पंचायत का भावगढ़ वंध्या 400 वर्षों से कौन से मेले के लिए विख्यात है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गधों का मेला। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है? पिछवाई चित्रांकन किस चित्र शैली से संबंधित है? तो ये संबंधित है नाथ द्वार शैली से। ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन, चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गर्दन पर पहना जाता है। ओके, आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, 1574 में चंद्रसेन के विद्रोही होने पर अकबर ने उसे दंड देने के लिए किसे भेजा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राय सिंह। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, प्रसिद्ध चित्रकार साहिबदीन चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? प्रसिद्ध चित्रकार साहिबदीन चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मेवाड़। अगला क्वेश्चन, सहजोबाई का गुरु कौन था? सहजोबाई का गुरु कौन था? तो सहजोबाई का गुरु था चरणदास। तो ऑप्शन we जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, राज्यपाल की अध्यादेश शक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद डैश में बताई गई है।
तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 213, अनुच्छेद 213। अगला क्वेश्चन, राजस्थान लोक सेवा आयोग में एक अध्यक्ष व डैश सदस्य होते हैं। ऑप्शन सी जो है आपका कुल सात सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्यपाल के विशेष अभिभाषण से संबंधित है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल को विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्य को नियुक्त करने का अधिकार है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 333। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, पंचायतों से संबंधित भारत संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में सम्मिलित है। पंचायतों से संबंधित भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में सम्मिलित है। तो भाई राइट आंसर हो जाएगा कुल उनतीस विषय, ऑप्शन डी। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा गाइस, क्या है देख लीजिए, राज्य मानवा राज्य मानवाधिकार आयोग और राजस्थान के वर्तमान अध्यक्ष कौन थे? 2018 की मैं बात कर रहा हूं। 2018 में राज्य मानवाधिकार आयोग राजस्थान के वर्तमान अध्यक्ष कौन थे? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा उस, उस टाइम थे प्रकाश टाटिया। अगर हम 2022 की बात करें तो 2022 में राज्य मानवाधिकार आयोग राजस्थान के वर्तमान अध्यक्ष हैं श्री गोपाल कृष्ण व्यास। अगर बात करें 2022 के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? श्री गोपाल कृष्ण व्यास राजस्थान के वर्तमान अध्यक्ष हैं राज्य मानवाधिकार आयोग के, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा इसे हम छोटा कर लेते हैं। क्वेश्चन है, यदि किसी ऐसे व्यक्ति को का को राज्य का मंत्री बनाया जाता है जो राज्य विधायिका का सदस्य नहीं है, तो इस विषय में संवैधानिक प्रावधान क्या है? सोच समझ कर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उसका छह माह के भीतर निर्वाचन किया जाए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या है, निम्न विवरणों पर विचार कीजिए, ऊपर दिए गए कौन सा विवरण सही है? यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। 29 का आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, सिर्फ पहला, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन है, अनुच्छेद एक सौ सत्तावन राज्यपाल के पद के लिए दो योग्यता निर्धारित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का पश्चिम से पूर्व देशांतरीय विस्तार है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उनहत्तर डिग्री तीस पूर्व से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्व, ऑप्शन डी।
आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, दक्षिणी राजस्थान में स्लैश तथा वर्ण कृषि को जिस नाम से जाना जाता है वह है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अगर आप लोगों को मालूम हो। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता किसको दी गई है? ऊर्जा, कृषि व सिंचाई, ग्रामीण विकास, उद्योग एवं खनिज। इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण और शहरी आबादी की साक्षरता दर क्रमशः है। तो राइट आंसर हो जाएगा इकसठ दशमलव चौवालीस बा उन्यासी दशमलव अड़सठ, ऑप्शन ए। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या है? राजस्थान में 2011 के औसत लिंगानुपात 928 से कम लिंगानुपात वाले जिलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा, 15। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए सा, सालर बाड़मेर। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, मेरवाड़ा पहाड़ियां निम्न निम्नांकित भौतिक उप इकाइयों में से किसका उपविभाजन है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मध्य अरावली श्रेणी। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सैंतीसवां क्वेश्चन क्या है? सैंतीसवां क्वेश्चन है कि थार्नवट जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग जिस जलवायु प्रदेश में पाया जाता है वह है option C T A W. अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जो नगर समुच्चय लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध हैं वह हैं। परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा जहर क्वेश्चन है ये। जो नगर समुच्चय लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध हैं वह है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उनतालीसवां क्वेश्चन, राजस्थान की निम्नांकित जिलों के समूह में से किसमें 2011 में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम अंकित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, पिछड़े पिछड़े बालक की शैक्षणिक लब्धि ज्ञात करने का सूत्र क्या है? जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ई क्यू बराबर E A upon C A into hundred. Next question आपकी स्क्रीन पर, किसके अनुसार प्रेरणा सीखने के लिए राजमार्ग है? Option A Skinner.
अगला क्वेश्चन, गिलफर्ड के बुद्धि संरचना प्रतिरूप में प्राप्त योग्यताओं का निम्न में से किस क्रम में नामकरण किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सक्रिय संगठक उत्पाद, ऑप्शन ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सी ग्रंथि व्यक्तित्व विकास को प्रभावित नहीं करती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पिनियल ग्रंथि, ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सृजनात्मकता का सिद्धांत नहीं है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑलपोर्ट सिद्धांत, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्यक्तित्व को शारीरिक संरचना के आधार पर किसने वर्गीकृत किया है? व्यक्तित्व को शारीरिक संरचना के आधार पर किसने वर्गीकृत किया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन, किस स्थान पर प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की गई थी? ऑप्शन बी लिपजिंग, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित है? इसमें आपको यह बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जीन पियाजे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है देखिएगा और सोच समझकर आंसर दीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी बुद्धि गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत को प्रदर्शित नहीं करती है? ऑप्शन बी सांस्कृतिक। 49 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, निम्न में से कौन सी सृजनशील बालक की विशेषता नहीं है? दूसरों के विचारों की अस्वीकारता, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, जर्मनी के विलियम वुंट जाने जाते हैं, तो जर्मनी के विलियम वुंट ये किस नाम से जाने जाते हैं? ऑप्शन ए पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला खोलने के लिए। तो इसमें हम लोगों ने लगभग 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। दूसरा जो हमारा वीडियो आएगा करीब रात को 8 बजे, उसमें भी हम लोग 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी, तो एक बार वीडियो जरूर देखकर जाएं। जो भी बच्चे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।